दोस्तों, बाजार को लेकर तीन बहुत बड़ी अपडेट यहां पर निकल कर आई है, जिससे सोमवार के बाजार के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आपको देखने को मिल सकता है। कल भी मार्केट के ओपन होने के पहले ही हमने आपको बता दिया था, अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रखा होगा तो हमने आपको यहाँ पर बता दिया था कि मार्केट नेगेटिव यहाँ पर ओपन होने वाला है और बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। और ऐसा ही कुछ कल आपको मार्केट का व्यू भी देखने को मिला। इसीलिए हम कहते हैं कि यदि आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को अगर ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ से आपको मार्केट के सारे सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखने को मिलते रहते हैं। चलिए दोस्तों, मार्केट के सोमवार के दिन के क्या व्यू बन रहे हैं, आइए उन्हें भी एक बार के लिए जान लेते हैं। एक एक न्यूज़ को कवर करते हुए चलूँगा। सारी न्यूज़ यहाँ पर मार्केट के ऊपर बहुत बड़ी इंपैक्ट डाल सकती है। जैसा कि आपको पता है कि सैटरडे संडे बाजार बंद है और सैटरडे संडे जो भी न्यूज़ आएगी उसका इंपैक्ट आपको मंडे के दिन मार्केट के ऊपर देखने को मिलेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं एस जी एक्स निफ्टी की। तो एस जी एक्स निफ्टी अब आपको यहाँ से वीक होते हुए देखने को मिल रहा है। लगभग दो परसेंट की गिरावट आपको एस जी एक्स निफ्टी के अंदर लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान देखने को मिली है। और जैसा कि आपको पता है कि एस जी एक्स निफ्टी अगर वीक होता है तो उसका इम्पैक्ट आपको हमारे निफ्टी फिफ्टी के ऊपर भी देखने को मिलता है। तो एक रीज़न तो यही आ गया निफ्टी फिफ्टी के वीक होने का कि एस जी एक्स निफ्टी अब यहाँ से थोड़ा सा वीक होते हुए देखने को मिल रहा है आपको। अगर आप चार्ट को भी एनालिसिस करेंगे तो चार्ट को भी अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर भी फ्लैट आपको यहाँ पर अब चीज़ें देखने को मिल रही है। यानी कि एस जी एक्स निफ्टी के अंदर भी लास्ट दो से तीन ट्रेडिंग सेशन के दौरान जो आपको तेज़ी देखने को मिल रही थी वो अब आप यहाँ से आपको थोड़ी सी बदलती हुई नज़र आ रही है। इसी के साथ अगले सेगमेंट की बात करें तो United States ten year bond yield. जी हाँ दोस्तों, ये थोड़ी सी राहत देने वाली खबर हो सकती है, लेकिन इस न्यूज़ का ज़्यादा कुछ इम्पैक्ट आपको इंडियन मार्केट के ऊपर अभी के टाइम पर देखने को नहीं मिलने वाला, क्योंकि इंडियन मार्केट अभी जिस न्यूज़ के ऊपर डिपेंड है वो कोविड नाइन्टीन की न्यूज़ है। और अगर आप देख सकते हैं United State ten year bond yield के अंदर जो करेक्शन आपको देखने को मिल रहे हैं वो ज़्यादा बड़े करेक्शन नहीं है। अगर ज़्यादा बड़े करेक्शन होते हैं तो हम कह सकते हैं कि इंडियन मार्केट के ऊपर आपको ज़्यादा इसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है, लेकिन सिर्फ पॉइंट थ्री वन परसेंट की करेक्शंस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। कह सकते हैं कि आपको बॉन्ड यील्ड के अंदर प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल रही है, जिस कारण से यहाँ पर जो ये नेगेटिव सेगमेंट आपको देखने को मिल रहे हैं। लेकिन ओवरऑल अगर बात करें तो United States ten year bond की यील्ड के अंदर आपको कंटिन्यूसली यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल रही थी। अब बात कर लेते हैं उस न्यूज़ के बारे में जो इंडिया के मार्केट के ऊपर सोमवार के दिन बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डालने वाली है। जी हाँ दोस्तों, कोविड नाइन्टीन के केसेस बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहे हैं और लास्ट 24 आवर्स के अंदर इंडिया ने 4 लाख अबव केसेस यहाँ पर रिकॉर्ड किए हैं। और वर्डिंग को ध्यान रखिएगा, फर्स्ट टाइम इतने केसेस किसी कंट्री में रिकॉर्ड किए गए हैं। तो ये सबसे ज़्यादा चिंताजनक बात यहाँ पर निकल कर आ रही है। इसी के साथ में the country also recorded three hundred three thousand five hundred twenty three deaths. जी हाँ दोस्तों, ये भी थोड़ी सी चिंताजनक बात है कि यहाँ पर लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में जो डेथ यहाँ पर रिकॉर्ड करी गई है वो पैंतीस सौ तेईस डेथ यहाँ पर रिकॉर्ड करी गई है और अकेले महाराष्ट्र के अंदर आठ सौ सत्तर डेथ यहाँ पर रिकॉर्ड करी गई है। दिल्ली के अंदर तीन सौ पिचहत्तर, यू यूपी के अंदर भी दो सौ उनसत्तर डेथ यहाँ पर रिकॉर्ड करी गई है। तो सबसे वर्स्ट सिचुएशन जो यहाँ पर क्रिएट हो रही है वो महाराष्ट्र, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में ही हो रही है। हालांकि अभी तक इन स्टेट्स में आपको फुल लॉकडाउन देखने को नहीं मिला है, सिर्फ यूपी को छोड़ के, यानी कि उत्तर प्रदेश को छोड़ के महाराष्ट्र के अंदर भी अभी सिर्फ रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है और उसी के साथ में दिल्ली के अंदर भी आपको यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन ही देखने को मिल रही है। जैसा कि मैंने आपको बताया, अभी India become first country in the world to report over four lakh new cases. जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट कंट्री बन गई है इंडिया जिसके अंदर चार लाख केस एक दिन के अंदर रिकॉर्ड किए गए हैं और ये मार्केट के व्यू के हिसाब से बिल्कुल भी सही नहीं है। जो चीज़ आपको अभी तक होते हुए देखने को नहीं मिली है, ऐसा नहीं है कि केसेस बढ़ते रहेंगे और मार्केट पॉजिटिव वे में ही ट्रेड करता रहेगा। कुछ ऐसे सेगमेंट निकल कर आ रहे थे, कुछ ऐसी न्यूज़ निकल कर आ रही थी जिसके कारण लास्ट वीक में आपको मार्केट के अंदर काफ़ी अच्छे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिले हैं। लेकिन अब निफ्टी फार्मा, निफ्टी मेटल सभी के अंदर आपको यहाँ पर करेक्शंस देखने को मिल रहे हैं, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, जिस कारण से मार्केट के व्यू अब आपको चेंज होते हुए देखने को मिल सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको कहा कि इंडिया फर्स्ट लार्जेस्ट यहाँ पर केसेस वाली कंट्री बन चुकी है। टॉप फोर कंट्री यहाँ पर मैंने ओपन कर रखी है आपके सामने, जिसमें केसेस सबसे ज़्यादा बढ़ रहे हैं। उसमें इंडिया के अगर आप केसेस देखेंगे तो इंडिया के अंदर लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में चार लाख दो हज़ार केसेस रिकॉर्ड किए गए हैं। इसी के साथ में नंबर वन कंट्री जो कि यूएसए है, जिसमें केसेस सबसे ज़्यादा हैं अभी के टाइम पर, उसमें भी पर डे के अगर आप केसेस देखेंगे तो सिर्फ चौपन हज़ार केसेस आपको पर डे को देखने को मिल रहे हैं। ब्राज़ील के अंदर भी आपको कोई ज़्यादा केसेस पर डे के देखने को नहीं मिल रहे हैं और फ्रांस के अंदर भी कोई ज़्यादा केसेस आपको पर डे के देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो चीज़ें यहाँ से इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। डेथ का अगर रेशो भी अगर आप देखेंगे तो डेथ में भी इंडिया नंबर वन पर चल रही है। हालांकि उसके बाद में ब्राज़ील का भी नाम है, लेकिन इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा डेथ्स हो रही है, जो कि सबसे ज़्यादा चिंताजनक बात यही है। अब चलते हैं दूसरी अनदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ की तरफ। जैसा कि आपको पता है कि वेस्ट बंगाल के अंदर इलेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं और इलेक्शंस कंप्लीट होने के बाद ही वेस्ट बंगाल के अंदर पार्शियल लॉकडाउन यहाँ पर अनाउंस कर दिया है और यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस भी लगाई जा रही है कि जैसे ही वेस्ट बंगाल का रिजल्ट यहाँ पर अनाउंस होगा उसके बाद में आपको नेशन वाइज लॉकडाउन देखने को मिल सकता है। हालांकि कल की ही एक रिपोर्ट निकल कर आई है जिसमें एक चीज़ क्लियर कर दी गई है कि नेशन वाइज लॉकडाउन आपको अभी के टाइम पर देखने को नहीं मिलने वाला, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जिस प्रकार की सिचुएशन क्रिएट हो रही है, अगर सारी चीज़ों को टाइम टू टाइम कंट्रोल नहीं किया गया तो आपको नेशन वाइज लॉकडाउन भी बहुत जल्दी देखने को मिल सकता है।
और अगर नेशन वाइज लॉकडाउन लगता है तो मार्केट के लिए इससे बुरी खबर और कुछ नहीं हो सकती है। ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि फ्यूचर के भी आपको एक्सपेक्ट करते हुए यहाँ पर मार्केट के अंदर अगर एंट्री लेनी है या फिर एंट्री ले रखी है तो सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि कल की जो न्यूज़ निकल कर आई थी उसमें एक चीज़ क्लियर कर दी है यहाँ पर कि अभी नेशन वाइज लॉकडाउन नहीं लगने वाला है। सेंटर के इशूड ये इंफॉर्मेशन आई है। हालांकि कंटेनमेंट जोन बनना स्टार्ट हो गए हैं, एमपी के अंदर भी कंटेनमेंट जोन बनना स्टार्ट हो गए हैं। जिन एरियाज़ में सबसे ज़्यादा केसेस रिकॉर्ड किए जा रहे हैं वहाँ पर छोटे-छोटे कंटेनमेंट एरिया वापस बनने लगे हैं। ये न्यूज़ मार्केट को बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट करने वाली है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि वेस्ट बंगाल में जो इलेक्शन हुए हैं उसके रिजल्ट सेकेंड ऑफ मई यानी कि कल यहाँ पर डिक्लेयर होने वाले हैं और जैसे ही यहाँ पर वेस्ट बंगाल के रिजल्ट डिक्लेयर होते हैं उसके बाद में आपको सिचुएशन बदलती हुई देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर इलेक्शंस के रिजल्ट को लेकर वेट किया जा रहा है। अगर यहाँ पर इलेक्शन के रिजल्ट आ जाते हैं और उसके बाद में अगर नेशन वाइज लॉकडाउन आपको देखने को मिलता है तो उस न्यूज़ का इम्पैक्ट मंडे के दिन मार्केट के ऊपर बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है। इसलिए मैंने कहा था आपको स्टार्टिंग में ही कि सैटरडे संडे जो भी न्यूज़ मार्केट में आएगी उसका इम्पैक्ट आपको ओवरऑल यहाँ पर मार्केट के ऊपर देखने को मिलेगा। निफ्टी फार्मा की बात करें तो निफ्टी फार्मा के अंदर आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान लगभग डेढ़ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। फार्मा सेक्टर में आने वाले टाइम में भी आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि जिस प्रकार से डिमांड इंक्रीज हो रही है फार्मा सेक्टर की, तो फार्मा सेक्टर में आपको यहाँ पर थोड़ी सी तेज़ी और देखने को मिल सकती है। लेकिन उसी के साथ में निफ्टी निफ्टी मेटल के अंदर अब आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, निफ्टी मेटल के अंदर अब आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। अब निफ्टी मेटल यहाँ से क्रूशियल हो सकता है, तो आपको इस चीज़ को भी यहाँ पर बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है। यदि आपने मेटल सेक्टर के अंदर फ्रेश एंट्री बना रखी है, शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री बना रखी है, तो आप इस लेवल पर प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर कर सकते हैं। निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी यहाँ पर चीज़ें बदलती हुई नज़र आ रही है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, एस जी एक्स निफ्टी भी यहाँ पर वीक होते हुए देखने को मिल रहा है और उसी के साथ में मार्केट के अंदर जो व्यू बन रहे हैं, कल सेंसेक्स में आपको लगभग 1000 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली थी। इन सभी के कारण निफ्टी फिफ्टी भी यहाँ से वीक होते हुए देखने को मिल रहा है। लगभग दो सौ तिरसठ पॉइंट की गिरावट आपको निफ्टी फिफ्टी के अंदर लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर भी देखने को मिली है। अब निफ्टी फिफ्टी थोड़ा सा यहाँ पर क्रूशियल हो सकता है। निफ्टी फिफ्टी के जो यहाँ से सपोर्ट लेवल निकल कर आए हैं सोमवार के दिन बाजार के, वो है चौदह हज़ार के। अगर निफ्टी फिफ्टी चौदह हज़ार रुपये के अपने सपोर्ट को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देता है तो बड़ी गिरावट आपको निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी देखने को मिल सकती है।
And the last Nifty bank, थोड़ा सा आपको यहाँ पर ब्लर दिख रहा होगा, लेकिन चीज़ों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। निफ्टी बैंक के अंदर आपको कल के दिन भी 1000 पॉइंट के करीबन की गिरावट देखने को मिली है। और यदि आपने बैंकिंग सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, जी हाँ दोस्तों ध्यान रखिएगा, बैंकिंग सेक्टर के अंदर यदि आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर अगर सिचुएशन वर्स्ट होती है, कोविड के कारण नेशन वाइज लॉकडाउन अनाउंस होता है, तो उसका सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट आपको बैंकिंग सेक्टर के ऊपर ही देखने को मिलेगा। तो अब आपको क्या स्ट्रेटजी अपनानी है, बैंकिंग सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो लॉन्ग टर्म का व्यू रखें, शॉर्ट टर्म में अब आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस देखने को मिल सकता है, क्योंकि निफ्टी बैंक अब वापस वीक हो गया है। 1000 पॉइंट की गिरावट कल के ट्रेडिंग सेशन के दौरान निफ्टी बैंक के अंदर देखने को मिली है। और निफ्टी बैंक के अब जो यहाँ से सपोर्ट लेवल है वो बत्तीस हज़ार रुपये का है। अगर बत्तीस हज़ार रुपये के सपोर्ट लेवल को निफ्टी बैंक ब्रेकआउट करता है तो और बड़ी गिरावट आपको इसके अंदर देखने को मिल सकती है। तो निफ्टी बैंक पर फोकस रखिएगा। इसी के साथ में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो निफ्टी फार्मा पे फोकस रखिए। निफ्टी मेटल के अंदर अब आपको यहाँ पर करेक्शंस देखने को मिल सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। तो निफ्टी मेटल के अंदर भी यदि आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आप यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी फिफ्टी के लिए चौदह हज़ार का सपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पर सैटरडे और संडे को यानी कि आज और कल जो न्यूज़ निकल कर आती है वो मार्केट के व्यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। सारी न्यूज़ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी शेयर करी जा रही है, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि सारी शेयर मार्केट से जुड़ी अपडेट आपको हमारे चैनल से मिलती रहे। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।